और हमारे ये भाई हमसे इतना डर जाते हैं, इतना सहन जाता है बंदा कि ये बोलता है यार मेरे से नहों पाएगा, मैं निकल रहा हूँ आँसे तो हाई लू कैसे हूँ, तो यार वेलकम दी, बैक, बैक दी वेलकम और स्वागत आपका एक बिरा न्यू, गलक चीन से भरे पड़े पड़े पपजी दो मुबाईल गेम प्ले वीडियो में, अब इस मैच में यार मैं अपनी पेटी बनते देख पा रहा था हर बार, मतलब हर बार ऐसे जगाओं पे फसराओं जहांपे पेटी बनना लगबग ताय हो जाता है, और बहुत दिक्कत है भी होंगे, लेकिन यार जैसे तैसे करके, कुछ न कुछ जुगाड भीडा के जीतने की कुशिस करेंगे, खेर फिलाल यहां अमेजिंग पारक आए हैं, और हमारे सा जिदा वहीं पेटी बन गई, खेर इन भाई के अलावा चार बंदे और आये होते हैं, और मैं अपनी ये मन पसंद जगाँ में चरजाता हो यार, ये ये जगाँ बहुत खतरनाक लगती है मुझे, अब देखो मुझे पता है लेफ्ट साइड से एक बंदा बैरल पटका रह मुझे क्या करना चाहिए, यहां से उतर के कहीं डंग की जगा पे जाना चाहिए, लेकिन मैं बहुत बड़ा धीट हूँ और अब यहां पे मेरी पेटी बनने वाली है, वो भी किस चीज की वज़ा से, सिर्फ और सिर्फ मेरी धीटता की वज़ा से इसलिए बोलता हूँ यार, यह धीटता मुझे कभी ठिलाएगी जरूर, और कई बार ठिला भी चुकी है, लेकिन देखो, हम फिर भी इतने धीट है कि उपर ही रिवाइव रिवाइव खेल ले हैं, और मैं बस कोजिस कर रहा हूँ कि यार, रिवाइव हो जाओं, जैसे तै मैं यू और रिवाइव होते यार, चारो के चारो बंदों की पेटी बन जाती है, अब किस्मत सही चल गई, क्यूकि यार, हेलमेट हुलमेट कद्दू भी नहीं था, और ये दो बंदे तो उड़ते वे आते, और इनकी लगपक हवा में पेटी बना देता हूँ मैं, और देखो, कहीं पे गुली लगीगी, अगर किस्मत सही रही, तब जाके गुलिया लगती है, लेकिन देखो, मैं तो यहीं उपर वैठा था, और मेरा सपरे हमेशा की तरह सस्ता ही था, लेकिन किस्मत साथ दे गई, और चारो के चारो बंदे ठिल गए, तो वहाँ पे पोचंकी के बग अपन में भगते वे दिखता है, और देखो इस बंदे के टीमेट्स बहुत चालाक होते हैं, बेचारे अकेले बंदे को उपर में भेज दिया, बोला कि वहाँ गाड़ी ले क्या हो, वही कर रहा था मेरे ख्याल से, और हमने पकड़ लिया भाई को बिलकुल और इनका एक बंदा तो या रस्ते में ठिल गया और बागी के बंदे बिलकुल चत में बैटके, मजे इसे कवर के पीछे बैटके, डीपी पटका रहे होते हैं, तो देखो एक बंदे को मैं धैड़ पैड नौक करता हूँ, और अब टाइम आ गया है अंदार रस करने का, औ और यहाँ पे जो सीन होंगे न, बहुत ही गजब होंगे, अब यह सीन बहुत ही बढ़िया है, देखो मिल्टी रेरी ऐसी जगाए जहाँ पे भी लेट होगे यार आप ए खतरनाक साब बन जाओगे, क्योंकि ज़ाड़ी जंकट यहाँ पे इतना दबा दबा किया ही कि क्या ही बताओं, तो यहाँ पे टोटल तीन बंदे बैठे होते हैं, एक बंदे को रोड पे पकड़ लिया था, तो दो बंदे उपर ही होते हैं, दोनों को मैं उपर ही नौक कर देता हूं, और हमारा यह तीसरा बंदा, चत से बिलकुल पूरी चौड में भाया चलांग लगाते ह बाद आगे आके गोली चलाने की बजाए, भाई साब बन जाते हैं, सही यार मतला गोली गोली चलने लगए धेड़ पैड नीचे गूदो और साब बन जाओ, लेकिन क्यों कि यार कूदने की आवाज आ ही गई थी मुझे तो साब दिख भी गया, खैर इसी के साथ मिलते रे गेम और मिनी गेम खेल सकते हो, साथ इस पर आप कई सारे स्पॉर्ट चैसरे किरकेट, फुटबाल, बोली बासकेट, बॉल और यार गई सबसे पर करके बको सकते हो, और अपनी अगर आप रजिश्टर करते हो तो यार मुझे इंस्ठा पे टैग जरूर कर देना क्यूंकि हर दो दिन में एक लखी विनर को गूगल गिफ्ट कार्ड मिलेगा जिसे आप यूसी खरीद सकते हो या सूपर चैट में बहा सकते हो खेर उसके बाद मैं दूबारा से अमेजिंग खड़े थे इससे सिर्फ एक ही बात पता चलती है अमेजिंग पार्क पे कोई न कोई बैठा जरूर है और जहां तक मेरे को याद यार ये वही अमेजिंग पार्क है जहां पे मैं सबसे पहले उतरा था और पांच बंदों की पेटी बनाई थी लेकिन मेरे को कोई दिक्कत नियार उसी जगा पे आके दुबारा किल मिलेंगे तो दिक्कत किदर आ रही है केटी बढ़ेगी अपनी तो पहले मैं सबसे पहले इन सस्ते घरों पे आता हूँ क्योंकि आगे कितने बंदे बैठे हैं किधर बैठे हैं किसी को नहीं पता और यहां से गूलिया चलाने की और यहां पे अपने सस्ते चैक से मैं दो बंदे नोक कर देता हूँ और वो बंदा जो ऊपर चड़ा था चजजे में भाई पता नी कहां पे एक एम पटका रहे हैं मेरे ख्याल से किसी बोट को दूर पेल रहा था वो खेर जो भी ओ दो बंदे नोक कर दिये अब जितने भी बंदे होंगे यार गुस के ही पिलना पड़ेगा और रिवाइव अगेर्या भी हो रहे होंगे तो मैं ध्याट पेड गाड़ी लाता हूँ यहां पे लेगे रही आयायाय गाड़ी आयाय अब आते टेम मैं दो बंदे नोक करता हूँ लेकिन जैसे मैं यहां पहुंचता हूँ ना भाई हर कोई छुप चुका होता है नाजाना कहां पे जाके कैसे गायब हो गए यह लोग लेकिन जो दो बंदे नोक किये थे उनमें से किसी की भी किलनी मिली बस यहाँ पे आके एक बंदे को पकड़ लेता हूँ मैं और उसकी सीधा पेटी बनाता हूँ क्योंकि यहाँ पे आर गाय बुजारे बंदे और दुबारा से मैं अपनी मन पसंद जगा पे आजातो यार यहाँ पे बिल्कुल मजा टैप आजाता है अब देखो यह लोग नीचे नूचे कूदे हैं और मैं यहीं पे रहूँगा क्योंकि नीचे गया अगर तो यह कहां से गुम के कब पेल देंगे कद्दू पता नहीं चलेगा तो नीचे से फुटी स्टैप आ रहे थे मैं नेट नूट करता हूँ और कुछ भी नहीं उखरता नेट से और ये शायद मैं पहली बार कर रहा हूँ पीले धुए मैं अज्यस और इस बार भाईया चाहे कुछ भी हो जाए रिवाई वोने नहीं दूंगा यार गुसके ही पिलना पड़ेगा हमें और यहाँ पे सीन ऐसे होते है यार इस सकोर्ड के अलावा एक गाड़ी भी गई थी यहीं कई से तो देखो ओपन में जाऊंगा तो मैं भी ठील सकता हूँ लेकिन पेटी बनानी भी जरूरी है और इस सकोर्ड के तीन बंदों की मैं पेटी बना चुका हूँ फलेर भी आ रखी थी यहां कहीं नजाने किसने मगाई यह तो देखो तीन बंदे ठील गए लेकिन एक बंदा अभी भी यहीं कहीं बाकी है और देखो वो बंदा सीधा पेटी बनाएगा मतलब गोली चलनी चीए तब तक पेटी ने बने जब तक वो हम पे भी लागू होता है हमारी भी पेटी बनेंगी सीधा तो ध्यान से रहेंगे ठीक है मजा करो यार उचल कूदी में बिल्कुल रह रहू में यहां पे और उडा है वो मैने देखा हुँज उडते हैं और हमारे ये भाई हमसे इतना डर जाते हैं इतना सहंग आता है बंदा कि यह बोलता है यार मेरे से नघूपाएगा मैं निकल रहू यहां से तो बंदा वो उडने वाली मसीन में बैटता है और भाई उड गाया बिल्कुल मैं भी धीट था मुझे पता था हवा मैं कद्दू भी नहीं पिल पाऊंगा मैं उसे लेकिन फिर भी गोलियां बर्बाद करता हूँ और देखो ये ओपन में लूटना मुर्कता है लेकिन धीट है हम तो ओपन में भी लूटेंगे लेकिन मेरे से जादा धीट मेरे आसपडूस में रहने वाले लोग हैं ठीक है बोला गया है भाईया घर पे रहो फालतू टाइम पास के लिए बाहर मत निकलो और आपने सुना होगा अगर मुझे नहीं पता मैं पूरी जान लगा के चिला रहा था ताकि उनकी आवाज न आए भाई गर के सामने आके बाते पेलने ठीक है बाते करे जारे और मुझे लग रहा है सुन भे रहोंगे सुनने दो भाई घर पे रहो यार देखो अगर काम नहीं है बे फालतू मैं मस्ती के लिए मत निकलो यार घर पे रहो सतर क्रहो साफधान रहो खेर जो भी उसके बाद मैं वहाँ से निकल जाता हूँ इनकी बाते तो चलती रहेगी अपना काम आगे बढ़ना चाहिए सच्ती कमेंटरी आगे बढ़नी चाहिए और यार मानो याना मानो मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इस तरफ मैं सिर्फ और सिर्फ उस बंदे को डूड़ने आए था जो उड़के चला गया था अलग लेवल की ठीटता है मेरी भी अब ये दो बंदे तो वो होते नहीं लेकिन मुझे कोई दिक्कत नहीं क्योंकि यार दो किल फालतु में मिल गई फ्री में मिल गई तो दिक्कत किदर आ रही है लेकिन देखो ये जगह भी जणकट से बरी पड़ी है कोई भी कहीं पे भी लेटा हो सकता है तो मैं धैड़ पैड जिसको नोक्या था उनकी पेटी बनाता हूं और इधर गटका गुटका की साइडा जाता हूं और यहां पे भी आगे वाले घरों पे बंदे बैठे पड़े हैं अब यहां पे यार मुझे घरों पे रहने में सिर्फ एक ही बात का डर होता है कि यार बाकी के बंदे मुझे नेट से ना पेल जाएं मैं तो किसी का कुछ नहीं उखाड पाऊंगा नेट करके लेकिन यार वो लोग पेटी भी बना देते हैं कभी कभी और जब यह मेरे मुझे सामने भड़ता है ना नेट मैं हजोडता हूं भाई मैं बोलता हूं या हमसे ना उपाएगा मैं इधर कोने में आके लेट जाता हूं बिल्कुल फटके चारों गई होती है क्योंकि देखो वो नेट अगर अंदर आ जाता ना तो ये लोग अंदर रस करते और कितने बंदे बैटे पड़े हैं कद्दू भी नहीं पता तो मैं थोड़ी देर वहाँ बैटता हूं फिर बोलता हूं नहीं यार ऐसे किल और केठी नहीं बढ़ेगी तो मैं दुबारा उड़ता हूं और यहां दरवाजे पे ठीपी पी लेने लगता हूं अब ये लोग काफिर देर तक ना ही पीक करते हैं ना ही नेट करते हैं तो करना क्या यार हम ही अंदर गुसेंगे और पहले की कुछिस करेंगे और हूंगे यहां पे भी गलत सीन अब यहां पे हम दोनों बच जाते लेकिन ऐसा होना नहीं चीए था सीन क्या होता है वो बंदा छत के उपर से सीडियो के उपर से गोलिया पेला होता है अंधा प्रिफायर मैं बोलता हूं यह प्रिफायर देगा हम भी प्रिफायर देंगे प्री फायर देते वे उपर की तरफ मूँ करता हूँ बाद में पता चलता है उपर कोई है नहीं बनना नीचे कूच चुका होता है और जब मैं नीचे जाता हूँ गन रिलोट पे चली जाती है मैं बोलता हूँ यह हमसे नहुपाएगा बाहर निकलता हूँ दर्वाजा बंद करता हूँ गन को रिलोड करता हूँ और जैसे ऐसे करके पेल देते हैं मिने मिल जुलके खैर जो भी हो उसके बाद यहां पे काफी देर में रुका रहे तो हूँ क्या पता साप सुप मिल जाए बोलके लेकिन कोई भी नहीं मिलता और बढ़िया बात यह है कि यार एड़ ड़ल मिल चुकी है अब याद रखना वो जो बंदा भगा था उससे हम पंगे जरूर लेंगे उसकी पेटी जरूर बनाएंगे देखो यार होंगे उसके साथ गलत सीन भी लेकिन फिलाल यहां एक बंदा कैम्प करके बैठा होता है होल्ड करके बैठा होता है तो इस भाई को पेलने के लिए हम भी अंदर गुश जाते हैं और यहां पे मैं प्रीफाइर नहीं दूँगा यार मैं ठिलना नहीं चाता पहले भी गलत सीन हो गए हैं इस बार गुश के गुलियां चलाएंगे सीधा अब आपने सुना होगा उपर पहाड़ी की तरफ कोई M249 पटका रहा होता है सो गुलियां चला रहा होता है और वो गन्ना अपना पूरा गेम बदल के रख देगी और यह चीज मैं आज तक नहीं समझ पाता हूँ यार ये बोट लोग कैसे कैसे जिन्दा रह लेते हैं आखिर तक हमसे नहीं पाता कभी कभी इतना खैर जो भी ओ M249 वाले बंदे पहाड़ पे चड़े बैठे थे तो मैं भी सकूप वगेरा खोलता हूँ देखता हूँ का है और जिस रफ्तार से वो लोग भक्के आ रहे थे ना मैं समझ गया यहाँ पे अगर मैं रुका थोड़ी दिर और तो मेरी सीधा पेटी बनेगी और भाई पे थी भी M249 तो यार सो की सो गोली पेटी में भर देता वो मेरी कैर जो भी ओ यहाँ पे जोन नहीं होता तो मैं बोलता हूँ ठीक यार जोन की तरफ चलेंगे अब याद रखना उस बंदे पे M249 थी और मेरे पे क्या है मेरे पे गाड़ी पड़ी है तो मैं गाड़ी निकालूंगा और यार गाड़ी और M249 का रिष्टा बहुत ही गलत होता है और यहाँ पे मुझे जिस चीज का डर होता है यार वही चीज होती है वो भी बंदा लेटा पड़ा होता है अब देखो भाई वैसे भी M249 पठका रहे हैं उपर से लेट के तो यार वो सारी की सारी गोली हमारी गाड़ी में भड़ देता है बंदे की मैंने पेटी तो बना दी लेकिन अपने पे गाड़ी नहीं है तो मैं क्या चा रहा होता हूँ वापिस लेट वाले गरों पे जाना चा रहा होता हूँ लेकिन फिर से यार जोन नहीं होता वहाँ पे तो बरबादी हो जाती है समोक की और तामबे पे सुहागा करने के लिए राइट से कोई बंदा एउजी भी पटका रहा होता है अब देखो सीन क्या होता है लेट वाला मैं घर इसलिए छोड़ता हूँ क्योंकि मुझे पता था ये लोग उपर से आएंगे और पाहड़ी से उस घर पे गूलियां पेलना बहुत आसान होता है लिकिन यार ये लोग बहुत जल्दी आ चुके होते और हमें रस्ते में ही पकड़ लेते हैं और अब लेफ्ट वाले घरों पे जून भी नहीं बचा होता तो उपन में जुगाड भीड़ाने होंगे और ये थे हमारे M249 वाले भाई के जहरीले टीमेट ये बंदा भी लेटा पड़ा है उपर पे तो देखो इस भाई को मैं सीधा सीधा दो गलती से एट सौट मारता हूं मतलब रिवाईव क्या रिवाईव का नाम भी नहीं ले सकते थे ये लोग जब तक भाई ने बोला होगा अरे भाई या रिवाईव देना जारा तब तक भाई की पेटी बन गई थी खैर उसके बाद मैं जोन में गुशता हूँ जैसे टैसे गरके गाड़ी के नाम पे कद्दू कुछ नहीं है और बिल्कुल ओपन में पासे हम और अब दिक्कते और भी ज्यादा बढ़ गई है उपर एक बंदा है और जो जिस हिसाब से उसके हाथ में गंती मैं समझ गया यार एम के चोदा पढ़ी है भाई पे तो देखो समल के रहना होगा लेकिन दिक्कत ये भी एक यार राइट में भी कुई बैठा है और राइट नौख किया और देखो जिस बंदे ने मेरे टीमेट को नौक किया ये सेम तु सम वही बंदा होता है जो वहां से उड़के भग गया था क्यूंकि इस भाई को मैंने पहले नौक किया था उन सस्ते घरों से लेकिन किला कभी भी नहीं मिली बंदे की तो देखो वह बंदा वह से भगा और अब आकरी जोन में आके भाई हमी को तंग कर रहे हैं कास वहीं पेटी बना पाता यार दिक्कते बहुत कम हो जाती लेकिन कोई नी यार धैड़ पैड मैं रिवाइव अगेरा देता हूं यहां पे कोई गोली नी चलाता सब अपने में ही लगें पता नहीं क्या ही कर रहे हैं और लगभग हमेशा की तरह जोन अपने को फिर से धोका दे बैखता है अब देखो ऊपर पे एक बंदा बागी है जिस पर Mk14 पड़ी है राइट पे एक बंदा बागी है जो अमेजिंग पार्क से उड़के बग गया था और उस भाई पर EUG पड़ी है लेकिन द अब हमारे सामने वाले भाई अमेजिंग पार्क से उड़के जरूर भग लिये थे लेकिन यहां से कहीं पर भी नहीं जा सकते हैं और अखिर कार जाके जिस बंदे का पीछा नजाने कहां तक किया कहां से किया उसकी पेटी बन जाती है तो बस भाई लोग आज के वीडियो में इतना ही बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए अगर यहां पे मेरे पे AWM नहीं होती और वो जो बंदा पत्थर पे लेटा पड़ा था अगर मैं उससे नहीं पेल पाता एक ही गोली में अगर किस्मत साथ नहीं देती वहां पे तो यार जीतना बहुत ही जादा मुस्किल हो जाता क्योंकि यार फिर MK14 से और AUG से यह दोनों के दोनों हम पे इगोलिया पेलते लेकिन बजगे यार मज़ा ठैपा गया तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतने ही बहुत बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए और यार लाइक और सब्सक्राइब करना मत बूलना देखो ये बात हर बार बूलनी पड़ती है ये यूटूब का रूल है बिलकुल अगर तुम वीडियो बना रहे हो तो ये बात बूलना जरूर है लाइक सब्सक्राइब करना मद भूलना तो आज के वीडियो में इतने बहलोग यार बहुत बहुत सुक्रा वीडियो देखने के लिए जाते जाते एक एक ठेक्स बैट चेहरूट करना मद भूलना उसके लिंक कमैंट सेक्षियों में होगी बिलकुल टोप में तो कल मिलते है बाइ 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 बाइए झाल झाल